नमस्कार दोस्तों, मैं Geetanjli आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel geetanjli's recipes में। दोस्तों, केला एक ऐसा फ्रूट है जो पूरे साल सभी मौसमों में आसानी से मिल जाता है और इसमें पौष्टिक तत्व भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। अगर बच्चों को प्लेन दूध पीना पसंद ना हो तो आप दूध और केले से banana shake बनाकर बच्चों को दे सकते हैं। banana shake बच्चों और बड़ों दोनों को ही काफ़ी पसंद आता है, जो बच्चों की बढ़ती हुई मांसपेशियों के विकास में काफ़ी मदद करता है। ज़्यादातर लोग तो सुबह नाश्ते में banana shake पीना पसंद करते हैं और जो लोग एक्सरसाइज करते हैं या जिनका वज़न कम है उनके लिए तो banana shake वरदान है और इसे घर पर बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए आज हम भी banana shake बनाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप पहली बार मेरे YouTube channel पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को ज़रूर दबाइए ताकि मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। banana shake बनाने के लिए हमने पाँच केले, चार चम्मच चीनी, दो हरी इलायची और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट लिया है। यहाँ हमने इलायची के दाने निकालकर कूट लिया है। अब हम सभी केलों को मिक्सी के जार में डाल लेंगे। आप चाहें तो केलों को कट कर कर भी डाल सकते हैं। अब इसमें चार से पाँच चम्मच चीनी और थोड़ा सा दूध डालकर इसे अच्छे से पीस लेंगे। केले पिस गए हैं। अब हम इसे एक बाउल या जग में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें आधा गिलास दूध और थोड़े से आइस क्यूब डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। banana shake तैयार है। आइए इसे सर्व करते हैं। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस रेसिपी को आप भी ट्राई कीजिएगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और bell icon को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching video.